Hello, Good Morning Students, How are you all? I hope that you are fine. अपी हम Unit 8 देखेंगे, Okay, Shall I start now? Okay, So, हमारा Unit 8 है, My Silly Sister, Okay, यहाँ पे एक भाई और बहन की बात की गई है, बाई अपनी बहन जो है, उसको क्या बोलता है, मूर्क, कि वो मूर्क है, और अपनी मा से वो फर्याद करता है, कि वो ऐसी है, ऐसी सब फर्याद करता है, So, यह Unit में वो सब है, Okay, So, अभी मैं आपको उसका Translation भी समझाओंगी, कि उसमें वो कहना क्या चाहते है, Okay, My silly sister, Mother, your baby is silly, she is so very childish, she does not know the difference between the light in the street and the bright stars, और वो कह रहा है, ममा, आपकी बेटी बहुत ही मूर्क है, वो अभी बहुत ही बच्ची है, She does not know the difference between the lights in the street and the bright stars, उसका भी मतलब नहीं पता कि, The street means हम जहां पर रह रहे होगे हैं, वो जो light होती है, वो streets की light होती है, society में होती है, वो वो जो stars means वो जो आकास में होते हैं, वो दोनों को एक ही समझ रही है, उसका difference भी उसको नहीं पता है, वो अपनी मा को ऐसा बूल रहा है, When we play with pebbles, she thinks they are real food, और वो जब खेल रही होती है, तब वो कहती है, कि ये तो, ये real world food है, और she even tries to put them into her mouth, और वो खाने का भी try कर लेती है, When I open a book before her and ask her to learn her ABC, अभी जब मैं उसके आगे book open करता हूँ, और कहता हूँ, कि चलो हम पढ़ते हैं, ABCD वो पढ़ाने के लिए उसकी बहें को बैठता है, She tears the pages, और वो सब जो उसके book के page होते हैं, वो क्या करती है, फार देती है, with her hand and road with joy at nothing, और वो ऐसे बहुत enjoy कर रही होती है, और वो page ऐसे हवा में उड़ा देती है, This is your baby's way of doing her lessons, और यसी है तुमारी बच्चे, अब भी second page number, page number 82, देखा अपने इस picture में तोनों भाइबहन को, When I shake my hand at her in anger and scold her, और call her naughty, she laugh and think it creates fun, और जब मैं उसके शर्पे ऐसे हाथ रखता हूँ, और उसे डाटता हूँ, बड़ी घुसे में तो उसे naughty बोलता हूँ, तब वो कैसे ही ऐसे मुस्कुराती है, और उसे ऐसा लगता है, कि ये तो बहुत बड़ा, मजाख है, ऐसे वो सब मजाख में ही ले रही है, कोई बात serious, ले रही ही नहीं रही है, वो ऐसा सब उसकी मा को बता रहा है, चुपाई है, वो अपनी बहन की फरियाद, अपनी मा को कर रहा है, everybody knows that father is away but sometimes I call out father playfully she looks quickly about her in excitement and thinks that father is near अब भी उसका पापा वहाँ पे नहीं है वो जब कहता है कि पापा आ रहा है तो ऐसे वो देखती है वड़ी excitement से देखती है और उसे लगता है कि पापा हमारे नत दिखी है sometime I hold a class with the donkey that our washerman brings to carry away the dirty clothes I warn her that I am the school master and that she better not make any noise और जब मैं उसको कहता हूँ कि मैं अभी school का master हूँ तब भी वो कोई आवाज नहीं कर रही होती है only then she keeps quiet और तभी वो अपना मुझ बंद रखती है नहीं तो वो बक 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 चालो ही रखती है I insist that she should call me dada और मैं उसे कह रहा हूँ कि तुझे मुझे दादा कहना चाहिए वो अपनी बेहन को कह रहा है कि तुझे मुझे दादा कहना चाहिए your baby wants to catch the moon और वो जो चंदा होता है अभी अब चंदा कितना दूर होता है रात को दिखता है वो तो कितना दूर है और वो छोटी सी बच्ची उसे catch करने के ट्रिम देख रही है और वो उसके ट्राइ भी कर रही है she is really funny और वो बहुत funny है mother your baby is silly mama आपकी बेटी बहुत ही मूर्ख है she is so childish और वो बहुत ही अभी छोटी बच्ची जैसा कर रही है और अभी बच्ची है ऐसा ये my silly sister में अब कह रहा है वो जो छोटा भाई है भाई है वो बड़ा है और जो बहन है वो छोटी है बड़ा भाई अपनी छोटी बहन की फरियाद अपनी मम्मा से कर रहा है पता चल गया अभी हम उसके थोड़े question answer देखेंगे reading is fun question one what does the baby do with the pebbles अभी जो baby baby means क्या कि वो बच्ची की बात कर रहा है जो छोटी जो भाई की बहन थी उसकी बात कर रहा है वो pebbles के सब क्या कर रही थी the baby thinks that pebbles are really food जो pebbles है वो असली में food है और वो उसे खाने का try कर रही थी so the baby thinks that the pebbles are real food and she even tries to put them into her mouth और वो मुह में रखने का try भी कर रही है question two what does the baby do with the book अभी हमने unit में देखा कि वो जब वो अपना उसका भाई उसे पढ़ाने की कोसिस कर रहा था तब वो baby क्या कर रही थी the baby tears the pages of the book with her hands and roars with joy at nothing वो सब भी page fight देती है हमने देखा ना unit में yes that's one when does the baby laugh और बेबी कब हस्ती थी the baby laughs and thinks it great fun when her brother scolds her वो baby हस्ती थी जब उसका भाई उससे डाड़ता था तब उससे लगता था ये तो बहुत बड़ा fun है means jokes है ऐसे ही वो हसा करती थी वो कोई कोई बात serious लेई नहीं रही थी क्योंकि वो तो अभी बहुत छोटी पच्ची थी question 2 what does the baby do with the book ये तो हमने देख लिया ना question 3 ये भी देख लिया why does the washerman bring donkey the washerman brings donkey to carry away the dirty clothes on their bag okay अभी जो washerman means जो कपड़े धुनी वाला होता है ना वो washerman जो हम धुबी कहते है उसको वो वो अपने donkey को लेके क्यों आ रहा था तो जो गंदे कपड़े होते हैं वो वो donkey के उपर रखके ले जाता है उसके लिए वो आता था the washerman brings donkey to carry away the dirty clothes on their bag talk time what is the funniest thing the baby does और हमने इस unit में देखा की ऐसी कौन सी चीज ये थी जो बेबी को बेबी के बारे में हमको बहुत funniest लखी when her brother shakes his head at her in anger and scolds or calls her naughty the baby simply laughs and finds it very funny this is the funniest thing the baby does जब उसका भाई उसको घुसे में होकर उसे डाटता था तब उसको लगता था ये तो बहुत थी फ़नी बात है और वो बहुत जोर जोर से हर्सने लगती थी तो that one is the funniest thing अभी है do you think the baby sister is really silly अभी आप मुझे बताओ कि आपको क्या लगता है कि वो जो छोटी बच्ची थी वो शीली means मुर्ख थी क्यों so the baby is not silly in reality she is very small and too young to judge between right and wrong things अभी वो बहुत ही छोटी थी तो हम उसे judge नहीं कह सकते है कि वो बहुत मुव थी क्योंकि अभी छोटे बच्चे तो ऐसा ही करते होंगे आप लोग भी ऐसा ही कर रहे होगे ना अभी so she is not silly in reality okay अभी है filling the blanks to spell words from the story अभी यहाँ पे दो या तीन word लिखे हुएंगे बीच में blank है so आपको वो blank को fill up करना है और वो हमें word कहां से लेने है story में से ढूनने है okay yes I blank blank why so वहाँ पे क्या आएगा so silly वहाँ पे है sister silly so उसका answer आएगा भी yes silly, pebbles, streets, scold, lessons, naughty, excitement, tronky okay write the similar word from the story similar means उसका meaning same होता हूँ वैसे meaning अभी हमको लिखने है okay so यह आया उसका foolish foolish means silly हमारे हमारी चो यूनिट है उसमें वर्ड यूस किया गया है silly और उसका दूसरा meaning होता है foolish stones, stones वहाँ पे लिखा है ना कि वो stones खेल रहे थे और हमारी story में उसका word यूस किया गया है pay balls आप देख सकते हैं अपनी book में mischievous, naughty अभी mischievous means बहुत ही धमाली अभी आप बहुत धमाली होते हो तो उसको हम क्या कहते है mischievous या naughty okay fetch so उसका मिनिक होता है bring okay have you understood foolish means silly, stones means paper, mischievous means naughty और fetch means bring उसका यहाँ पे similar means same word हो वो हमने story में से लिया है okay filling the blanks with the word from the box children they pay और यह word है उससे हमें जो blanks है वो fill up करनी है अभी the children are playing in the field they are happy they are playing catch me if you can the bell has rung it is time for lessons अभी यह है यहाँ पे आपको ऐसा लिखना है one child और फिल लिखा है many तो उसका क्या अम में उसका वह यहाँ पे एक वचन है उसका बहु वचन लिखना है so one child फिर है many children many आया तो बहुत सारे बच्चे many कब यूस किया जाता है जब बहुत सारे बच्चे हो तब यूस किया जाता है so children one fox अभी एक fox okay many तो foxes one duck many ducks so यहाँ पे ducks many use हुआ means one goose many geese okay यहाँ पे घुसका हो गया geese geese so यहाँ हम एक्जाम में आपको पूच सकते है अभी आपको children लिखा हो so आपको उसका बहु अचन मींस children लिखना है फिर fox so foxes duck to ducks is ducks goose to geese okay अभी हमारी दूसरी activity अभी आप enjoy तो कर रहे हो ना ओके I hope the children अभी आपको पीछे जो वर्ड है उसके पीछे f u l लगाना है तो आपकी बुक में लिखा होंगा the children are playful okay फिर be the flowers are beauty लिखा होंगा तो beautiful the books are useful the vegetables are plenty full हो गया अभी यहां पे आपको add my to make a word अभी आपको ish the girl is always crying she is childish I slept on banana peel I feel foolish I sh आया ना my sister is babies अभी यहां पे sh रह गया है वो आप लिख देना I am sorry अभी आपका homework write five sentence on how you help at home अभी आपको five sentence लिख के whatsapp करना है कि आप अपने घर में मदद करते हैं तो कौनसी help करते हैं अपनी मम्मी को या पापा को वो लिख के मुझे send करना है वो आप सबका homework है ओके thank you have a good day अपना है